हेलो दोस्तों, मैं मेघा चावला आपका मेक Career Academy में स्वागत करती हूँ। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि SSC MTS की फ़र्स्ट शिफ्ट ओवर हो गई है, तो SSC MTS में क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे गए हैं, कहाँ-कहाँ से, इसका हम पूरा एनालाइज इस वीडियो में करेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस बार का जो एग्ज़ाम पैटर्न था वो चेंज था, मैथ्स और रीजनिंग क्वालिफाइंग नेचर की थी। तो अगर आप लोग केवल इतने क्वेश्चंस भी अच्छे से कर लेते हैं तो आप ईज़िली मैथ और रीजनिंग को क्वालिफाइंग कर जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं, हम टॉपिक वाइज कवर करते हैं कि मैथ्स में कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो जैसा कि हर बार होता है उन्हीं एरिया से पूछे गए हैं। मैथ्स में टाइम एंड वर्क से क्वेश्चन पूछा गया है, दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। साधारण ब्याज, चक्रवर्ती ब्याज, एस आई सी आई से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। रेशो अनुपात से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। मेंसुरेशन से एक क्वेश्चन पूछा गया है जो कि फॉर्मूला बेस था। सिंप्लीफिकेशन से भी एक क्वेश्चन पूछा गया है। दूरी और समय, टाइम एंड डिस्टेंस से भी दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। परसेंटेज से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। प्रॉफिट एंड लॉस से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं और डी आई, डी आई से भी दो से तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं और डिस्काउंट यानी छूट बट्टे से भी एक क्वेश्चन पूछा गया है और आयु के क्वेश्चन से भी एक क्वेश्चन जो है कि पूछा गया है। तो अगर आप मैथ्स में केवल इतना, इतना भी अच्छे से कर लेते हैं ये वाले चैप्टर्स भी, तो आप अच्छे से क्वालिफाई कर जाएंगे। अब बात करते हैं कि रीजनिंग से क्या-क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो रीजनिंग से कोडिंग डिकोडिंग से दो से तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं। कैलेंडर से एक क्वेश्चन पूछा गया है। मिसिंग नंबर सीरीज से भी एक से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। सिमिलर सेट से क्वेश्चन पूछा गया है। दर्पण इमेज यानी मिरर इमेज से क्वेश्चन पूछा गया है। कथन निष्कर्ष से क्वेश्चन पूछा गया है। आकृति पूर्ण कीजिए वाले सवाल भी आए हैं। ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन है, डायरेक्शन से क्वेश्चन है और सीरीज से क्वेश्चन है। यानी कि जो सेम पैटर्न एसएससी अभी तक रीजनिंग में देता था केवल वही पैटर्न है, बस क्वालिफाइंग नेचर का है। अब बात करते हैं जिसके मार्क्स जुड़ने हैं, इंग्लिश। इंग्लिश से कहाँ क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो इंग्लिश से एरर डिटेक्शन से तीन से चार क्वेश्चन पूछे गए हैं। इम्प्रूवमेंट ऑफ सेंटेंसेस से भी दो से तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं। फिल इन the blank से दो से तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं। प्रीपोजिशन से भी दो क्वेश्चन है। कंजक्शन से एक क्वेश्चन पूछा गया है। Synonym, antonym, antonyms, one word, तो तीनों से ही दो दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। स्पेलिंग एरर से भी दो क्वेश्चंस पूछे गए हैं और क्लोज टेस्ट से पांच क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, और आज के पेपर में डायरेक्ट, इनडायरेक्ट और पैसिव वॉइस से कोई भी क्वेश्चंस नहीं आया है, ना ही रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आया है। ठीक है, तो ये इंग्लिश से पूछे गए हैं। अब बात करते हैं जीएस की। जीएस से कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं और जीएस से सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो स्टैटिक जीके से पूछे गए हैं, आठ क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, बाकी पॉलिटी से भी दो क्वेश्चन है, हिस्ट्री से दो क्वेश्चन है, साइंस से भी तीन क्वेश्चन है, ज्योग्राफी से दो है, इकोनॉमिक्स से दो क्वेश्चन है और करंट से भी तीन से चार क्वेश्चन है। तो जीएस से कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं इन पर डिटेल चर्चा करते हैं।
जी जीएस का पहला क्वेश्चन पूछा गया है उन्नीस सौ बयासी में जो एशियन गेम्स हुए थे वो कहाँ पर हुए थे? तो एशियन गेम्स हमारे दिल्ली में हुए थे। ह्यूमन बॉडी का जो टेम्परेचर है वो सेल्सियस में पूछा गया था, जो सैंतीस डिग्री सेल्सियस है, ठीक है। 2023 के बजट में कॉर्पोरेट टैक्स का स्लैब पूछा गया है और ये पूछा गया है कि बायोस्फीयर रिजर्व कितने हैं इंडिया में, तो अट्ठारह बायोस्फीयर रिजर्व है। इसके बाद क्वेश्चन पूछा गया है कि फंगस किस पर लगता है, तो फंगस ब्रेड, चमड़े, अचार सब पर लगता है, उपयुक्त सभी इसका आंसर था। इसके बाद पूछा गया कि प्रस्तावना में कौन सा शब्द व्यक्ति की गरिमा को परिभाषित करता है, जिसका आंसर ऑप्शन अगर हो, मेरे को ऑप्शन नहीं पता है इसके, अगर ऑप्शन एकता और अखंडता है तो यही सही हो जाएगा। इसके बाद पूछा गया है गैर नृत्य, गैर नृत्य कहाँ का है, तो राजस्थान का है, और कौन सी जनजाति इसको करती है ये पूछा गया था, तो भील जनजाति इसको परफॉर्म करती है। इसके बाद पूछा गया था एस्किमो का रेजिडेंस, देश नहीं पूछा गए थे, क्षेत्र पूछे गए थे, तो ध्रुवीय क्षेत्र में एस्किमो पाए जाते हैं, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन पूछा गया है कि खजुराहो का टेंपल किसने बनाया था, तो चंदेल शासकों ने बनाया था, मध्य प्रदेश में है। इसके अलावा करगम नृत्य, नृत्य से बहुत क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो करगम नृत्य का स्टेट कौन सा है, तो तमिलनाडु और कर्नाटक दोनों ही स्टेट में ये होता है, ऑप्शन में दोनों में से कोई एक ही था। कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन पूछा गया है कि कब हुआ था, सॉरी कहाँ हुआ था, तो मुंबई में हुआ था, सबको पता है, व्योमेश चंद्र बनर्जी ने इसकी अध्यक्षता करी थी। इसके बाद पूछा गया है कि इलियास खान का संबंध किससे है, तो सारंगी से इलियास खान का संबंध है। इसके बाद क्वेश्चन पूछा गया था कि मराठा, मराठाओं में दो टैक्स होते हैं, चौथ और सरदेशमुखी, उनमें से पूछा गया था जो पच्चीस परसेंट टैक्स यानी कि एक चौथाई, पच्चीस परसेंट का सीधा मतलब है, वो कौन सा टैक्स था, तो चौथ टैक्स था। इसके बाद क्वेश्चन पूछा गया था ऐसी कृषि जिसमें मानव और पशु दोनों साथ में भोजन करते हैं, इसके ऑप्शन मेरे को नहीं मिले, अगर आपको पता हो, आपने एग्जाम दिया हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसके बाद क्वेश्चन पूछा गया अठारहवीं शताब्दी में ब्रिटेन में कपड़े के उद्योग में वृद्धि से भारत पर क्या प्रभाव पड़ा है, ठीक है। तो इसके ऑप्शन मांग अधिक होने के साथ, मांग कम होने के साथ, तो मांग कम होने के साथ इसका प्रभाव पड़ा है। नेक्स्ट करंट से क्वेश्चन था कि अगस्त 2022 में होमी जहांगीर भाभा हॉस्पिटल कहाँ ओपन हुआ है, तो ये पुणे में ओपन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि शीजियान शहर, शीजियान शहर जो गोल्ड माइन सोने की खान के लिए प्रसिद्ध है कहाँ पर है, तो ये चीन में है। इसके बाद मैग्नस कार्लसन का संबंध किससे है, ये सबको पता है कि ये नॉर्वे के हैं और ये एक शतरंज प्लेयर है। इसके बाद एक बहुत फेमस ऑटोबायोग्राफी पूछी गई थी, the race of my life किसकी है, तो ये मिल्खा सिंह की ऑटोबायोग्राफी है। इसके बाद मोपिन त्यौहार कहाँ का है, तो अरुणाचल प्रदेश का मोपिन त्यौहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि अशोक के समय प्रांत नहीं था, तो जिसका ऑप्शन काफ़ी सारे दे रखे थे, उसमें एक तोसली था जो राजधानी था, तो तोसली ही सही होगा। इसके बाद क्वेश्चन है कि 2020-21 के लिए भारत को किस आयु वर्ग में आय वर्ग में रखा गया है, तो निम्न आयु वर्ग में रखा गया है। इसके अलावा दो से तीन क्वेश्चन हमारे बायोलॉजी के थे। तो ये है हमारा complete analysis SSC MTS first shift का। आने वाली शिफ्ट की एनालिसिस भी हम ज़रूर करेंगे। तो वीडियो को अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो का जो पीडीएफ है वो भी आपको हमारे telegram channel पर मिल जाएगा। Thank you.